Hello and welcome everyone to Neha's Cozy Kitchen. आज हम बनाएंगे सरसों की साग, जो सर्दियों में बहुत ही अच्छा लगता है खाने में और मिलता भी बहुत है साग। तो इसके लिए हम लेंगे सरसों का साग। इसकी रेशियो वैसे तो two is to one is to one होती है, सरसों का साग टू रेशियो में, और उसका हाफ पालक, उसका हाफ भातू, जिसको भतुआ भी कहते हैं। और इस तरह से इसे थोड़ा हम साफ़ कर लेंगे। बाथू के पत्ते पत्ती सिर्फ लेंगे, डंडी नहीं लेनी है हमें। तो एक एक पत्ती करके हम निकाल लेंगे। मेन काम इसका यही है, क्लीनिंग का, वॉश का। वॉश बहुत अच्छे से करना है हमें इसे। तो इस तरह से हम इसके सारे पत्ते निकाल लेंगे। और मैं इस साग को और हेल्दियर बनाने के लिए इसमें थोड़े मेथी पत्ते ऐड करती हूँ, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, थोड़ा, बहुत ही कम। आ, फिर थोड़े से मूली के पत्ते, फ्रेश जो बिल्कुल फ्रेश होते हैं वो वाले पत्ते थोड़े से लेंगे, बहुत ही ज़्यादा नहीं। इससे टेस्ट भी अच्छा आता है और हेल्दी भी और ज़्यादा हो जाता है। इस तरह सारा क्लीन करके हम इस तरह से अच्छे से बिग बॉल वगैरह में लेके अच्छे से इस तरह डिप डिप करके इसे वॉश करेंगे, क्योंकि वॉश करना सबसे इम्पॉर्टेंट होता है, नहीं तो मिट्टी रह जाएगी तो सारा साग का मज़ा ख़राब हो जाना है। फिर इस तरह से हम इसे कट करेंगे। मैं इजी रेसिपी बना बताती हूँ, इसलिए मैं इसे कुकर में आपको बताऊँगी कैसे कुक करना है। तो कुकर में रखा मतलब कुक करने के लिए हमें बहुत फाइनली चॉप नहीं करना है इसे, इसे रफली चॉप कर लेंगे। Half glass of water add करेंगे इसमें, one tablespoon of salt. इसे प्रेशर कुक करेंगे हम ओनली वन विसल तक। थोड़ा सा जिंजर, ग्रीन चिली और गार्लिक बहुत सारा लेना है। गार्लिक से टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है इसका। ये बॉयल हो चुका है, इसे थोड़ा सा कूल डाउन होने देंगे। उसके बाद इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे और बहुत फाइन ग्राइंड नहीं करना है हमें। और ये जो आ, हमने लहसुन, अदरक और ग्रीन चिली लिए हैं, इसे हम बहुत ही बारीक चॉप भी कर सकते हैं, बट इसे अगर ग्राइंडर में करना है तो थोड़ा सा ग्राइंड करके छोड़ देंगे तो ये दरदरा सा पिस जाएगा, बहुत ही अच्छा। हमें इसे फाइन पेस्ट नहीं बनाना है। और साग बन रही है तो डेफिनेटली घी थोड़ी सी ज़्यादा हम यूज़ करेंगे इसमें, देसी घी। और थोड़ी सी चोप चोप्ड हम इसमें चिल सॉरी गार्लिक भी यूज़ करेंगे, जिससे टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो पहले इस तरह से गार्लिक को फ्राई कर लेंगे। उसके बाद जो पेस्ट हमने रेडी किया है वो पेस्ट भी इसमें डाल के फ्राई करेंगे। ग्रीन चिली, अदरक और गार्लिक का।
इस तरह से इसे फ्राई कर लेंगे थोड़ी देर। फिर हम इसमें अपने chopped onion, one medium size chopped onion मैंने ऐड किया है इसमें। मेरा एक्चुअली साग की क्वांटिटी मेरी बहुत ज़्यादा है, एक कुकर में ये आई भी नहीं, तो मैंने दो प्रेशर कुकर यूज़ किया था। इसे हम अच्छे तरह से इस तरह से मीडियम फ्लेम में फ्राई कर लेंगे। और साग हम इस तरह से पीसना है कि बहुत ज़्यादा फाइन पेस्ट ना हो जाए, तो हमें थोड़ा कम ही ग्राइंड करना है इसे। साग इसमें ऐड कर लेंगे हम। अभी इस स्टेज पे आप साग से पहले इसमें मक्के का आटा ऐड कर सकते हैं, बट मैं साग के बाद ही इसमें ऐड करती हूँ। तो मक्के का आटा इसमें ऑलमोस्ट थ्री टेबल स्पून ऐड कर लेंगे। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें जब आ, अनियन आपके अच्छे से फ्राई हो जाएं, फिर ये डाल के थोड़ा सा रोस्ट कर लें उसमें। रोस्ट किया मतलब ये भी फ्राई हो जाएगा उसमें अच्छे से। इसमें फिर हम सॉल्ट ऐड कर लेंगे according to taste, as per our taste. इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी थिक होती है, तो अगर आपका वाटर इसमें लग रहा है कि बहुत ही कम है तो थोड़ा सा आप वार्म वाटर इसमें ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज़ ज़रूरत नहीं होती है। तो इसका ट्रिक एक और है कि आप जब प्रेशर कुकर इसे करें तो ज़्यादा पानी उसमें ऐड नहीं करें, उसमें half glass of water is enough, क्योंकि वो पानी हम पूरा यूज़ करेंगे, क्योंकि उसमें बहुत ही न्यूट्रिशन होता है, उसे हमें थ्रो नहीं करना है। और नॉर्मली चॉप करके अगर ये बनाया जाता है बिना प्रेशर कुकर के तो बहुत टाइम टेकिंग होता है। तो मैं इजी रेसिपीज़ बताती हूँ, इसलिए मैं इस तरह से बनाती हूँ इसे। और ये बहुत ही टेस्टी बनता है, ऐसा नहीं है कि उसके अकॉर्डिंग इसका टेस्ट कुछ कम हो जाता हो, ये बहुत टेस्टी बनता है। बट इसे ये नहीं कि फटाफट किया और फ्राई करके रख दिया, मैंने इसे थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड में दिखाया है, मैंने अच्छे से इसे फ्राई किया है। टाइम टेकिंग है ये, थोड़ा सा टाइम भी लेता है, at least twenty minutes twenty five minutes सब करने के बाद भी साग को फ्राई करना है हमें थोड़ी देर तक। और इट इज़ डन. बहुत ही टेस्टी होता है ये। मक्के की रोटी के साथ इसे इंजॉय करें या चपाती के साथ या फिर पराठे के साथ, ये बहुत ही हेल्दी होता है। और इसका एक और ट्रिक है या मतलब मेथड है कि जब भी आप इसे खाएं, क्योंकि एक दिन में ये ख़त्म होते नहीं क्योंकि इतने सारे बनता है ये, तो जितनी बार खाना है खाने से पहले एक देसी घी का तड़का इसमें जाता है। देसी घी के तड़के में आप चाहें तो ग्रीन चिली या फिर वो रेड चिली आता है जो ड्राइड रेड चिली, वो यूज़ कर सकते हैं। चॉप्ड गार्लिक यूज़ कर सकते हैं। गार्लिक मैंने ऑलरेडी बहुत डाला हुआ था इसलिए मैं वो नहीं डाल रही हूँ अभी, अदरवाइज़ आप उसे डाल के फिर से फ्रेश इसमें तड़का लगा सकते हैं। मैंने सिर्फ ग्रीन चिली का तड़का लगाया है देसी घी में, इसका टेस्ट और भी टेस्टी हो जाता है ये।
Next video I will try कि मक्की की रोटी की अपलोड करूं। Till then bye bye, take care, Shaba खैर।